महँंगाई से परिशान लोगों को रक्षाबंदन के मौके पर मोधी सरकार सस्ते LPG सिलेंडर की सौगाद देने जा रही है। सूत्रों के मुताबिक महेंगे लपीजी सिलेंडर को लेकर विपक्ष के लगातार हमने जेल रही मोधी सरकार ने घरेलू लपीजी सिलेंडर के दामों में 200 रुपए तक की कटोती करने का फैसला किया है। हालाकि ये फायदा के वर प्रधानमंदरी उजवला योजना के लाबारतियों को ही मिलेगा। हजार चौबिस तक के लिए एक्स्टेंड कर दिया गया था। इसके बावजूद इस योजना के तहट सिलेंडर कराने वालों को 900 रुपए खर्च पड़ रहे थे। यही बज़ा है कि पीम उजवला योजना के लाबारतियों को राहत देने के लिए केंद्र सरकार अब 200 रुपए अतिरिक्त LPG सिलेंडर पर सबस्री देने का फैसला किया है। दरसल प्रधान मंत्री नरेंद मोदी ने 15 अगस 2023 को स्वतंतरता दिवस पर लाल किले की प्राचीर से कहा था कि सरकार ने आम लोगों को महंगाई से राहत दिलाने के लिए कई फैसले लिए और आने वाले दिनों में भी और फैसले लेगी। अगले वर्ष 2024 में होने वाले लोग सभा चुनाव से भी जोड़ कर देखा जा रहा है। सरकार ने प्रधान मंतरी उजवला योजना के लाबारती तो राहत दे दी है। लेकिन इस योजना से इतर जो लोग सिलेंडर रिफिल कराएंगे उन्हें अभी भी LPG सिलेंडर रिफिल कराने पर 11-13 रुपे खर्च करने होंगे। महेंगाई से परिशान जनता को केंदर सरकार ने बड़ी राहत दी है। सरकार घरेलू रसोई गैस सिलेंडर में 200 रुपए तक की कटोथी करी है सरकार घरेलू रसोई गैस सिलेंडर पर 200 रुपए की सबसिडी की घोशना कर दी है यह सबसिडी उजवला योजना के तहट आने वाले लाबारतियों को ही मिलेगी बदादे कि अगस्त के महीने की पहली दिली में रसोई गैस सिलेंडर की कीमत 1103 रुपए थी तो वहीं मुंबई में रसोई गैस सिलेंडर का दाम 1102.5 रुपए, कोलकता में 1129 रुपए और चिन्नाई में 1118 रुपए था। पेट्रोलियम कंपनियां हर महीने की पहली तारिक को LPG की कीमतों में बदलाफ करती है।